दोस्तों कुछ दिन पहले एक भाई ने मुझसे एक सवाल पूछा, जो सवाल ऐसा था कि उस भाई ने मुझसे ऐसा पूछा कि भाई किन औरतों के अंदर काम वासना ज़्यादा होती है। दोस्तों काम वासना क्या होती है ये दोस्तों आपको पता होगा, पर फिर भी आपको पता नहीं है तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि काम वासना मतलब संभोग करने की इच्छा किन औरतों में ज़्यादा होती है। दोस्तों उस भाई का सवाल ना ऐसा मतलब थोड़ा सा मतलब हंसी वाला था, जो सवाल पढ़कर मुझे ऐसा लगा कि यार क्या सवाल है। तो फिर भी मैंने ऐसा सोचा कि ये सवाल मेरे बाकी भी भाइयों के दिमाग में कभी ना कभी तो आता होगा, तो इसलिए मैंने उस भाई को जवाब देने के लिए और आप सभी को पता होने के लिए इस वीडियो को बनाया है। तो अगर आपको जानना है ना कि किन औरतों के अंदर काम वासना ज़्यादा होती है तो आज का वीडियो पूरा देखें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। तो दोस्तों देखो, सबसे पहले प्रकार की जो औरत है और तो कौन सी है कि जिस औरत की उम्र 25 से लेकर 35 के बीच में होती है। जी हाँ दोस्तों, क्या बोला मैंने, जिस औरत की उम्र 25 से 35 के बीच में होती है। दोस्तों इस मतलब मतलब जो 25 से 35 का जो टाइम होता है ना, वो ज़्यादातर जवानी का होता है और हम लोग ऐसा कहते हैं कि जवानी दीवानी होती है। तो इसलिए दोस्तों 25 से लेकर 35 तक इस मतलब समय में, इस मतलब अंतराल में एक औरत के अंदर ना ज़्यादा हार्मोन्स मतलब ज़्यादा मतलब बाहर निकलते हैं और इसी वजह से उसको ज़्यादा काम वासना ज़्यादा मात्रा में होती है। दोस्तों ज़्यादा मतलब ऐसा नहीं मतलब मतलब बहुत ही ज़्यादा, मतलब बाकी औरतों के मुकाबले उसके अंदर ज़्यादा होती है अगर वो औरत 25 से 35 के बीच में है तो दोस्तों। तो ये सबसे पहले प्रकार की औरत हुई। और उसके बाद जो दूसरे प्रकार की औरत है और तो कौन सी है कि शादी होने के बाद अगर कोई औरत जल्दी से अगर उसका पति की डेथ हो जाती है या फिर मतलब उसके पति का कोई ना कोई एक्सीडेंट होता है, तो ऐसे समय में उस औरत के अंदर ज़्यादा काम वासना होती है। पर दोस्तों हमारे भारत देश में मतलब औरतें अच्छी होने के कारण वो अपनी ऐसी इच्छाएं दबाए रखती है। पर अगर आप बाहर जाओगे ना मतलब यूएस में या फिर मतलब लंदन में, तो आपको मतलब एकदम गंदी गंदी औरतें दिखाई देगी। पर दोस्तों ऐसी बात दोस्तों गलत होती है। औरत को हमेशा अपने पति के साथ एकनिष्ठ रहना चाहिए, कभी भी अपने पति को धोखा बिल्कुल भी नहीं देना चाहिए। तो दोस्तों इसलिए दोस्तों ऐसा दोस्तों काम करना ये दोस्तों गलत होता है। पर फिर भी मतलब आपको पता हो, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ कि अगर किसी भी औरत के पति की डेथ जल्दी होती है और जल्दी मतलब वो विधवा होती है, तो ऐसी औरत के अंदर भी काम वासना ज़्यादा होती है। दोस्तों ये दूसरे प्रकार की औरत हुई। और उसके बाद जो तीसरे प्रकार की औरत होती है और तो कौन सी होती है कि जिसका पति उसको समय नहीं देता, जिसका पति उसको संतुष्ट नहीं कर पाता, तो ऐसी औरत के अंदर भी मतलब काम वासना बाकी औरतों के मुकाबले ज़्यादा होती है। क्योंकि अगर उसका पति मतलब किसी भी औरत का पति हमेशा मतलब दारू पीता है, सिगरेट पीता है, एकदम मतलब वो एकदम मतलब एवड़ा है, तो ऐसे पुरुष मतलब औरत को संतुष्ट बिल्कुल भी नहीं कर पाते और औरत को समय तो वो पुरुष बिल्कुल भी नहीं देते। तो ऐसे कंडीशन में औरत के अंदर काम वासना ज़्यादा होती है। दोस्तों ये तीसरे प्रकार की औरत है। तो बस आज की इस वीडियो में इतना ही। I hope जो मैंने आपको बताया वो आपको सब कुछ समझ आया होगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।